Welcome to learn something new channel. आज हम नौवीं कक्षा का पाठ नंबर एक jai jai bharat mata इस पाठ के प्रश्न उत्तर देखने जा रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने इस कविता का भावार्थ और कवि परिचय देखा था। अब हम इस कविता के प्रश्नोत्तर देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए, अभ्यास एक वाक्य में उत्तर लिखिए, इसके सात प्रश्न हैं। अगला दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए, इसके लिए चार प्रश्न हैं। खाली स्थान भरिए, तीन प्रश्नों के लिए है। और यहाँ पर तुकांत शब्द दिए गए हैं, तीन लिखने हैं। अगला जो है रिक्त स्थान है, जिसके लिए शब्द दिए गए हैं उसी में से चुन करके लिखना है। उसके बाद जो है कविता कंठस्थ करनी है और अंत में है अनुरूपता, जिसके लिए चार प्रश्न दिए गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये है कविता jai jai bharat mata के प्रश्नोत्तर। एक वाक्य में उत्तर लिखिए। प्रश्न नंबर एक, jai jai bharat mata कविता के कवि कौन है? इसका सही उत्तर है jai jai bharat mata कविता के कवि हैं maithilisharan gupt. अगला प्रश्न, गुप्त जी को कौन सी उपाधि मिली? गुप्त जी को, इसका सही उत्तर है गुप्त जी को साहित्यिक सेवा के सम्मानार्थ सन 1961 ईस्वी में पद्म भूषण उपाधि मिली है। अगला प्रश्न, कवि किस देवी की वंदना कर रहे हैं? इसका सही उत्तर है कवि भारत माता देवी की वंदना कर रहे हैं। अगला प्रश्न, हिमालय रूपी हृदय में क्या भरा है? इसका सही उत्तर है हिमालय रूपी हृदय में स्नेह भरा है। अगला प्रश्न, पानी कैसे फूटा आता है? इसका सही उत्तर है पानी सौ सौ स्रोतों से बह बह कर आता है। अगला प्रश्न, पानी में क्या खिले हैं? इसका सही उत्तर है पानी में कमल खिले हैं। अगला प्रश्न, सुंदर भाव कहाँ पले हैं? इसका सही उत्तर है भारत माता की धानी आंचल में सुंदर भाव पले हैं। अगला प्रश्न, दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए। प्रश्न नंबर एक, हिमालय के बारे में कवि की भावना क्या है? इसके लिए सही उत्तर है हिमालय के बारे में कवि की भावना है कि हिमालय सुंदर और विशाल है, हिमालय के हृदय में स्नेह भरा है और हिमालय का हृदय विशाल है, जहाँ सबको सुख मिलता है। ये था इसका उत्तर। अगला प्रश्न, दिल में आग दबाकर का मतलब क्या है? इसका सही उत्तर है दिल में आग दबाकर का मतलब है कि अपने दिल में ही कितने दुख भरे होते हैं, इसलिए कवि कहता है कि अपने दिल में दुख की आग यानी आग दुख के समान है, उन्हें मन में ही रख कर हमें सुख शांति यानी भारत में सब तरह हरा भरा देता है। कवि ऊंचा हिया क्यों कहते हैं? इसका सही उत्तर है कवि ऊंचा हिया इसलिए कहते हैं हिमालय का शिखर बहुत ऊंचा है, इसके समान भारत माता का हृदय बहुत ऊंचा या श्रेष्ठ और विशाल है। अगला प्रश्न, हमें मिलजुल कर कौन सा गाना गाना चाहिए?
इसका सही उत्तर है, हमें भारत माता का यश का गाना गाना चाहिए। भारत में सब लोगों में एकता की भावना सदा रहे और इसी एकता में हमें आपस में मिलकर भारत माता की यश की कीर्ति का गाना गाना चाहिए। अगला प्रश्न, खाली स्थान भरिए। प्रश्न देखिए नंबर एक, भारत का हिया डैश डैश है। नंबर दो, दिल में डैश डैश दबाकर रखता हमको डैश डैश। नंबर तीन, डैश डैश चिरकाल रहें। इनके लिए सही उत्तर है। नंबर एक, भारत का हिया ऊंचा है। नंबर दो, दिल में आग दबाकर रखता हमको हरा भरा। नंबर तीन, चंद्र सूर्य चिरकाल रहे हैं। अगला प्रश्न, नमूने के अनुसार तुकांत शब्द लिखिए। उदाहरण, स्नेह भरा, हरा भरा। इनके लिए प्रश्न है, नंबर एक, आता। नंबर दो, पले। नंबर तीन, नाता। इनके लिए सही उत्तर दिए गए हैं। नंबर एक, आता, माता। नंबर दो, पले, फले। नंबर तीन, नाता, माता। ये थे इनके सही उत्तर। अगला प्रश्न, इस कविता में बह बह कर पानी आता का प्रयोग हुआ है, उसी प्रकार निम्नलिखित शब्दों में से सही शब्द चुनकर वाक्य पूर्ण कीजिए। जैसे गिर गिर कर, मिट मिट कर, सुन सुन कर, देख देख कर। उनके लिए प्रश्न है, नंबर एक, बालक डैश डैश सीखता है। नंबर दो, भाषा डैश डैश बोली जाती है। नंबर तीन, मेघ डैश डैश बरसते हैं। नंबर चार, बच्चा डैश डैश चलता है। इनके लिए सही उत्तर है नंबर एक, बालक गिर गिर कर सीखता है। नंबर दो, भाषा सुन सुन कर बोली जाती है। नंबर तीन, मेघ मिट मिट कर बरसते हैं। नंबर चार, बच्चा देख देख कर चलता है। अगला प्रश्न, इस कविता की प्रथम आठ पंक्तियों को कंठस्थ कीजिए। तो ये जो पंक्तियाँ यहाँ से लेकर यहाँ तक दी गई हैं, इन पंक्तियों को कंठस्थ करना है। तो यहाँ पर एक बार इनको पढ़ लेते हैं। jai jai bharat mata, ऊंचा हिया हिमालय तेरा, उसमें कितना स्नेह भरा, दिल में अपने आग दबाकर रखता हमको हरा भरा, सौ सौ सोतों से बह बह कर है पानी फूटा आता, jai jai bharat mata. ये थी कविता की आठ प्रथम पंक्तियाँ। अगला प्रश्न और अंतिम प्रश्न अनुरूपता। इसके लिए प्रश्न है नंबर एक, सागर विशाल हिमालय। नंबर दो, अंधकार अंधेरा पवित्र। नंबर तीन, आम धरती कमल। नंबर चार, सूर्य सूरज चंद्र। इनके लिए सही उत्तर है सागर विशाल है तो हिमालय ऊंचा है। नंबर दो, अंधकार का समानार्थक शब्द है अंधेरा। पवित्र का समानार्थक शब्द है पावन। नंबर तीन, आम फल धरती पर लगता है तो कमल पानी में उगता है।
नंबर चार, सूर्य का समानार्थक शब्द है सूरज, चंद्र का समानार्थक शब्द है चांद। यह थे पाठ नंबर एक jai jai bharat mata कविता के प्रश्नोत्तर। Thank you for watching this video. Please subscribe this channel.